प्रहार टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना बोलें महिश रामुद्दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स की नाम है श्री शाहिए अपार्टमेंट है ये पाँच मनजिला इमारत आज करीब दो से तीन बजे के आसपास में इस इमारत में रहने वालों को आवाज सुनाई दी जिसके बाद इमारत में करीब 36 परिवार रहते थे इन सभी लोगों ने इमारत को खाली करा दिया है हला कि जैसे ही ये खबर मनपा के अधिकारियों के लगी कि संजय नगर में स्री शाहिए अपार्टमेंट जो है धोखा दायक है और यहां से जो है क्रेक होने की भी खबर सामने आई हम आपको तस्वीरे दिखाएंगे कि जिस तरह से ये इमारत का आप भीम देख रहे हैं यहां पर जिस तरह से क्रेक हुआ इसी तरह का आपको इस इमारत के जो फ्लैट है उनमें भी इसी तरह के दरार मिलेंगे और पीछे के साइड में जो नाला है जो गटर है वहां भी जो भीम है इसी तरह का जो है वहां भी दरार लगा दरार आपको नजर आएंगे वहराल मनपा के अधिकारियों ने बताया कि यह इमारत जो है पहले से ही उनके लिश्ट में धोखा दायक शामिल थिया वहराल एक साल पहले इस इमारत में भी इसी तरह की दरार पढ़ने की खबर सामने आई थी जिसक इसमें जो रहने वाले परिवार है उनके लिए कहीं ना कहीं जो है अब मुसीबत सामने आ गई है उनके सर से छट छिन चुकी है हलाकि जो मनपा के अधिकारी है उनका साफ कहना है कि इमारत को प्रयास है कि तोड़ा ना जाए आज रात भर यहाँ पर काम चलेगा जो मनपा के एक्सपर्ट है वो भी यहां पर आये थे और लोगोंने साफ थर पर कहा है कि उनकी पूरी कोशिश रहेगी कि इस इमारत को तोड़ा ना जाए और जिस तरह से इसकी audit report आएगी उसके मताबिक इस इमारत का जो है काम करके इन्हें दिया जाए वहरहाल जो इस 37 परिवार 36 परिवार इस इमारत में रहते थे उन सभी को टीमसी का जो इसकूल है उसमें रहने के लिए बेवस्था उनके लिए की गई है इसी जानकारी मनफा के तमाम अधिकारियों ने दी है और एहतियात के तोर पर किस इमारत में बाई चांस अगर कोई धोखा हो या इमारत गिर जाए तो जो आज पडोस में जो इमारते हैं वैस्थनुवी वन वैस्थनुवी टू है इसमें जो परिवार रहते थे करीब 25 से 24 परिवार इसमें रहते हैं इन लोगों को भी एहतियात के तोर पर 5 से 6 घंटे इस इमारत से बाहर निकाल दिया गया है बहराल आज पूरी रात इस इमारत का काम चलेगा यहां पर सपोर्ट लगाने का काम जो है किया जाएगा आउडिट रिपोर्ट आने के बाद ही मनपा इस पर जो है अठोर्टी देगी किसमें आप रह सकते हूँ भी इस पर फिर रिपेर करके इन पर रहने के लिए मनपा कहेगी लेकिन जिस तरह से मुम्रा का संजन अगर यह इलाका है और यहां पर आद दो पहर के वक्त जिस तरह से यह खबर जब सामने आई यहां पर काफी हलचल मच गई थी लोगों में काफी डर का महौल हो गया था हलाकि जो इस इमारत में रहने वाले लोग है और वैस्ट नुई आपका रहने इस संब जाए आपका है इसाले अब डाल जाए आइए रहने के लिए यह दो ज़त नहीं हुआ है व्हें पहले डिल जाली था बाबूसपर बना है रहने हम हम एक आप को लोगो का इसकूल में बताए जा रहा पर आपकोड़ को बंशे में पाकोल पर एक करेंगे ना खाने के लिए पिर अगर कल बारीश होईगी पिर सामन निकाले कि तो रोड को तो नहीं तरह नहीं बात होई आगे लिए रूम दिया है तो इंसान कि तर पी जा सकता ना पूल करेंगे तो इंसान आराम से बॉल सकते हैं कि हमको रूम चाहिए बुल के ताह जाएंगे सामन का निकालेंगे बारीश बानी में सामन निकाल के रोड को तो नहीं खाड़े रह सकते हैं हमको सेटी तो नहीं खाड़े सकते हैं तो आप लोगों को रहने का बंद बस करेंगे तो खाली करेंगे न हम लोगे हमको दोसरे घर हाने के लिए यही घर हैं नहीं जागा चाहिए नहीं भी तो नहीं रहेंगे तो रहेंगे नहीं बारीश बच्चे लोगे लेके आप लोग के पास और कहें प्रयाप बंदोबस नहीं नहीं है लोगड़न लग गया बारिश पानी में किसका दंदा है किसका नहीं है क्या करेंगा इंसां करेंगे इंसां हमारा बील्डिंग में टराथे थे दो रूम था मेरा, मैं उसी मेरा राथे थे क्या करूँ है अपव डोरूम कर समान लेके पा अफ्यों नहीं है वह अउन देगा अपान को रोम नहीं बाभग एक बच्चे को दिखता नहीं द खरन आए ए आपसे उसको लेके पाने करीब दो बजे ग्राउंट फ्लोर में जो घर है उस घर के लोगों को कुछ आवाजे सुनाई दी तो जब उन्होंने देखा कि हमारे कमरे के अंदर जो एक कॉलम है वो फटने लग गया उसका ये था उसका कॉंक्रीट फटने लगा और कॉंक्रीट फटके रेती भार गिरने लगने लग गई तो रेली सबसे पहले तो वो जो बिल्डिंग खाली करने का समय आ गया है क्योंकि कुछ बिल्डिंग अभी डेंजरस लगने लग गई है एक चीज़ अभी मैंने हमारे साय का एक तो सबसे पता करा है कि यह बिल्डिंग प्रशासन की तरफ से धोकोदाएक गोशित की भी है इमेरियेटली जब यह बात सब्सक्राइब में प्रशासन की बहुत मदद करी एक चीज में आपको बता देता हूं प्रशासन का एक जो में एम है किसी भी हालत में हम भी नहीं चाहेंगे कि यह बिल्डिंग टूटे अगर बिल्डिंग रिपैर हो सकती है तो हमारी तरफ से पूरी कोशिश की जाएगी कि ये बिल्डिंग रिपेर करने का मौका हम लोगों को दें लेकिन उसके पहले कुछ उपायोजना करना ज़रूरी है मेरे काल से वो टेक्निकल बाते हैं तो गोसा भी सब बता है तो जादा ठुक रहेंगा इन लोगों को रहने के लिए कोई बंदोबस तुपाय किया गया है देखिए अभी कैसा है कि यह तो एक इलीगल बिल्डिंग है और बिल्डिंग धोकादय को चुकी है मानोता के दृष्टी से बाजू में अचानक नगर में एक स्कूल है वो स्कूल हमने खोल दिया है पूर्ती पुनर्वसन टेंप्रेरी रिहाबिलेटेशन तो हम स्कूल में कर रहे हैं इसका पूरा नियोजन हमारे साय का एक सालों के साब कर रहे है और इसमें हमें सानिक नगर सिवक का भी सपोर्ट है रहा प्रशन बिल्डिंग गिरे नहीं तो यह बहुत ही एक टेकनिकल इसमें हमारे गोसावी साब और हमने कंसल्टन की बुला दिये जिनका नाम है मिस्टर चवान तो उनके एक्सपर्ट एडवाइस के तहट और गोसावी साब परस्नली यह मॉनिटर कर रहे हैं उसके इसाब से आज रात से ही और अभी से ही क्या-क्या हम उपायवजना कर सकते वह करना हम शुरू कर देंगे आप मेरे खाल से गोसावी साब से फूस लीजिए गोसावी साब क्या बताएंगे टेक्निकली बिल्डिंग की स्थिती क्या है कितनी खतरनाक है जैसे कैटेगराइशन होता है C1, C2A, C2B तो किस कैटेगरी में आ रही है और क्या निरने है प् अब आपको भी दिखे कि सब तरफ से बिल्डिंग आच्छी दिखती है गरवन साइड का जो कॉर्णर है जिदर कैंटी लेवर उसका ज्यादा बाहर आया है और एक सिंटन्स उसका आइसा दिखता है कि दो-तिन साल पहले उसको एक एस्ट्रा कॉलम भी लगा तो जिसनी बा ही इसका एक पहलाह सिए हो जाध आए यहीं वो संपसका ने कि प्रक्वास के गुब होना मंगता है इंग्यार। करते करें डso correct और उसका लॉट जादा हो गया लोट जादा ऊनी क्युचा ज़्कित इसाट करकू क्वाइशन अग्इट् द८ाभ रहे वो उतनी स्टेंट वाला कॉलम कॉंखेट का तो राट और खाड़ा नहीं कर सकते को सुटील का आइस एक्षन का अगा बल जोइन करके उसके ऊपर स्टेपनर दालके उसको स्टेंद देगे से एक इंचिट दालके उपर भी प्रॉस दालके उसको बाचानी कीको करें अपने प्याइन के ऊपर के हैं वह का एपने प्याणिक लगेंगे उन्हें को बसे खेंगी तो बचानेका लाइगा रस्ते जब बंद हो जाए तो हमारे पास यह क्या रस्ता है उसको रातो रात शपकोड लगाना बुद्ध लोगों के लोगों ने भी सात करके आई सेक्षन तो रहना मुंगता है और चाववन साहब के अंडर सुपज वर में लगाएंगे तो विलिंग बाकी के बिलिंग को तकलिब ने होने होना मुंगता है कि इतने दिन यह प्रक्रिया चले प्रोसेस पूरा करेंगे मगर रातो रात कॉलम लगाएंगे तो मेरे को थोड़ा एक्षूरंस आएगे कि विल्डिंग तिल्ट हो रहे हैं निचा रहे हैं अन्य आ रहे हैं वह हिसाब से और दुसरा एक ट्राइल है वह पट्टी का वह मैं अभी करता हूं उसका फ्लोरिंग हैं विल्डिंग तिल्ट होती है या कहीं बहुत सारे मकान या दूसरी बिल्डिंग जद में आ सकती है इसके लिए क्या साउधानी की उपाई होजना की गई है अभी जो भी अपाटमेंट जो विल्डिंग थी उसको तो हम लोग शिप्ट कर रहे हैं उसके बाजो वाली भी वाइशनवी करके बिल्डिंग है, उसमें 20 प्लैट्स है कुछ तो उसमें रसिटन्स को भी हम शिप्ट कर रहे हैं, आगे के साइड में भी एक चाल है, उसमें छही रूम से, उन लोग को भी हम शिप्ट करने के सोच रहे हैं, पिर मानने उपायकत साथ के साथ हम लोग जो स्क प्लैट्स करें वाजों वोशिप्ट कर जाएं, पालका एक बार इस्ट्रिक्शन करके वाजों वोशिप्ट कर जें